सात्वी विधा महिला आश्रम के बारे में आधम यहां पर दानकर लेने वाले है इसके रचनाकार है काका कालेलकर प्रसिद्ध गांधिवादी काका कालेलकर की गनना उच्च कोटी के निभंदकारों में की जाती है प्रस्त रचना पत्र के रूप में लिखी गई है और प्रस्त पत्र में लेखत ने आधर्श महिला आश्रम की स्थातना उसकी वेवस्ता उसके नियम तथा अनुशासन आधि के बारे में विस्तार से लिखा है तो इस विधा को शुरुवात करने से पहले हम यहाँ पर रचनाकार का परिचे जानेंगे जन 885 सी 17 महराष्ट्र मुरुत्य उनिस्वेका सी नहीं दिल्ली परिचे काका कलेलकर के नाम से विख्यात दत्तात्रे बाल कुष्ण कलेलकर जी ने हिंदी गुजराती माराटी और अंगरेजी में समान रूप से लेखन कारिय किया राष्ट्र भाष्या के प्रचार को राष्ट्रिय कारिकरम मानने वाले काका कलेलकर उच्च कोटी के वैचारिक निभन्दकार है विभिन विशेव की तरक पूर्ण वैक्या आपके लेखन शैली के विशेश गुन है प्रमकृतिया राष्टरी शिक्षय के आदर्शो का विकास जीवन संस्कृति की बुनियाद नक्षत्र मारा स्मरन यात्रा धर्मो दै आत्मचरित्र गद्य संबंधि में दिया है रस्तुत पत्र में कालेलकर जी ने महिला आश्रम की स्तापना उसकी व्यवस्ता वातावरन नियम आदी के बारे में विस्तृत निर्देश दिये है इस पत्र द्वारा महिला संबंधि अपने विचार रकुर्ति प्रेम सामाजिक लगाव का पता चलता है तो चरिए देखते है शुरुआत करते है इस विधा को प्रिये सरवच जिस आश्रम की कलपना की है उसके बारे में कुछ ज़्यादा लिखू तो बहन को स्वस्ने में मदद होगी आश्रम यानि की हुम घर उसकी विवस्ता में या संचलन में किसी पुरुष का संबंध न हो उस आश्रम का विज्या विज्यापन अकबार में नहीं दिया जाए उसके लिए पैसे तो सहज मिलेंगे लेकिन कहीं मांगने नहीं जाना है जो महिला आएगी वह अपने खाने पिने की तथा कपड़े लत्य की व्यवस्ता करके ही आए वह यदि गरीब है तो उसकी शिफारिश करने वाले लोगों को खर्च की पक्की व्यवस्ता करने चाहिए पूरी पहचान और परिचय के बिना किसी को दाखिल नहीं करना चाहिए दाखिल हुई कोई भी महिला जब चाहे तब आश्रम छोड़ सकती है आश्रम को ठीक ने लगे तो एक या तीन महिने का नोटिस देकर किसी को आश्रम से हटा सकता है लेकिन ऐसा कदम सोच कर लेना होगा तो इस प्रकार पहे परिच्छेद में कालेल कर जीने उसकी जो नियम है अनुशासन है उसके बारे में यहाँ पे बताया है आश्रम किसी एक धर्म से चिपका नहीं होगा सभी धर्म आश्रम को मानने होंगे अता सामान्य सदाचार भक्ती तथा सेवा का ही वातावरन रहेगा आश्रम में स्वावलंबन हो सके उतना ही रखना चाहिए साद्गी का आग्रह होना चाहिए आरंब में पढ़ाई या उद्व्योग की व्यवस्ता भले नव हो सके लेकिन आगे चलकर उपयोगी उद्व्योग सिखाए जाए पड़ाई भी आसान हो आश्रम शिक्षा समस्ता नहीं होगी लेकिन कलह और पुढ़न से मुक्त सुदंत्र वातावरन जहां हो ऐसा मानोता पूर्ण आश्रस्था होगा जहां परेशान महिलाए बेखट के अपने खर्च से रह सके और अपने जीवन का सुदपय पवित्र सेवा में कर सके ऐसा आसान आदर्श रखा हो और व्यवस्ता पर समिति का जंजट न हो तो बहन सुन्दर तरीके से चला सके ऐसा एक बड़ा काम होगा उनके उपर ऐसा बोज नहीं आएगा जिससे कि उन्हें परेशानी हो तो इस प्रकार उन्हें पत्र में लिखा है समस्ता चलाने का भार तो आने वाली बहने ही उठा सकेंगी क्योंकि उनमें कई तो कुशल होंगी बहन उनको संगित की भक्ती की तथा प्रेम उप्तसरहा की कुरास दे आगे चलकर समस्ता की जमीन पर छोटे छोटे मकान बनाए जाएंगे और उसमें समस्ता के नियुम के अधिन रहकर आने वाली महिलाए दो दो चार चार का परिवार चलाएंगी ऐसी समस्ता ये मैंने देखी है इसलिए जो बिलकुल संबव है बहुत ही उपयोगी है ऐसा ही काम मैंने सुचित किया है इतने वर्ष के बहन के परिचे के बाद उनकी शक्ती उशलता और उनकी मर्यादा का खयाल मुझे है प्रत्यक्ष कोई हिस्सा लिए बिना मेरी सलाह और सहरा तो रहेगा ही आगे जाकर बहन को लगेगा कि उनको तो मातर निमित मातर होना था समस्ता अपने आप चलेगी समाज में इसी समस्ता की अत्यनत आवशक्ता है उस आवशक्ता मेंसे ही उसका जन्म होगा मुझे इतना विश्वास न होता तो बहन के लिए ऐसा कुछ मैं सुचित ही नहीं करता तुम दोनों इस सुचना का प्राथना प्रुवक विचार करना लेकिन जल्दी में कुछ तैर न करके यथा समय मुझे उत्तर देना बहन यदी हा कहे तो कभी उसे कभी से आगे का विचार करने लगूंगा यहां सर्दी अच्छी है फुलों के गुल्दावदी कृजत्थिमम फुल बहार में है उसकी कलिया महिनों तक खुलती ही नहीं मानोभारी रहस्य की बात पेट में भरती हो और होटो को सी कर बैट गई हो जब खिलता है तब भी एक एक पंखुडी करके खिलती है वे टिकते बहुत है गुलाब भी खिलने लगे है कोस्मोस के दिन गए उन्होंने बहुत अनंद दिया जिनिया का एक पौधा रास्त की किनारे पर था जो आये सो उसकी कली तोड़े फिर मैंने इस बड़े पौधे को वहां से निकाल कर अपने सिरहाने के पास लगा लिया फिर इसने इतने सुन्दर फूल दिये इसकी आखे मानो उत्कटता से बोलती हो ऐसी लगती दो एक महिने फूल देकर अंत में वह सुक गया और सो ही महिने उसे बिदा दी काका का दोनों को सप्रेम सुभाशिष गुरुवार 21-12-44 प्रिये सरोज दुसरा पत्र है प्रिये सरोज तुमारा 16-18 तक लिखा हुआ पत्र आज अभी मिला इस महिने में महिने इन तारिकों को पत्र लिखे है तारिक 1-9 और 15 और 14 आज लिख रहा हूँ अब तुमका हर सप्ता है मैं लिखूंगा ही तुमारी तबियत कमजोर है तब तक शिरंजीव रहना मुझे पत्र लिखेगी तो चलेगा मुझे हर सप्ता है एक पत्र मिलना ही चाहिए पुझ्य बापुजी करते है तो हिंदू मुस्लिम एक्ता के लिए मुझे अपने सारी शक्ती उर्दू सिखने के पीछे खर्च करने चाहिए तुमको मैंने एक संदेश भिजा था कि तुम उर्दू लिखना सिखो इपने फोल के गंमले अपने पास से निकाल दिया है, साधे प्रोटन को ही रहने दिया है, सबको काका का सब्सपरेम सुवाशिष काका कललकर गर ग्रंथा वली से यह लिया हुआ है, तो इस प्रकार यहाँ पे जो वॿदा दीगी थी मिला अश्रम, इसमें काका कालल करने अपने विच्छार इस पत्र की साहिता से वेक्त किये है इसके बाद अब हम इस पर आधरित कुर्तिया देखेंगे तो चलिए देखते हैं इस विदा पर आधरित कुर्तिया